ग्रीन कलर इसे बनाना सीखेंगे ये बहुत ही इजी डिजाइन है और इसे आप किसी भी वूलन प्रोजेक्ट पे यूज़ कर सकते हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं देखिए इसके लिए हमने वाइड कलर से जो बेस बनाया है और रेड और ग्रीन से हमने इसमें डाला है तो सब्से पहले हम रैड कलर का यूज़ करेंगे पहली सलाई के लिए इस पंदे यहां पर हमने लिए हैं 4 के मल्टिपल में प्लस 3 फोर के मल्टिपल में आप कितने भी फंदे इसमें अपने वूलन प्रोजेक्ट का एकोर्डिंग लेके उसमें त्री प्लस करेंगे तो यह डिजाइन आपके प्रोजेक्ट पे इजिली अप्लाई हो जाएगा रैड कलर से हम पहले तीन फंदो को सीधा बुनेंगे देखिए तीन फंदे सीधे बुनने के बाद चौते फंदे को हम बिना बुना उतारेंगे और फिर से अगले तीन फंदो को सीधा बुनेंगे दिखिए फिर से चौता फंदा उतारेंगे बिना बुने अब यही प्रोसेजर फोलो करते हुए इस पूरी सलाई को हम कंप्लीट करेंगे एक लास्ट के तीन सलाई फन्दे वचbahn इने भी हम प्रोसेजर सीधा बुने अब आलाज जाती है अब आलाजाते हैं रॉंग साइड में दूसरी सलाई के लिए ! और दूसरी सलाई में हम सारे फन्दों को उल्टा बुने के वित की सब बुने और जो white फंदे हैं जो बिना बुने छोड़े थे इन्हें as it is बिना बुने ही छोड़ेंगे देखिए red फंदे आये तो इन्हें हम बुन रहे हैं उल्टा और फिर white आया तो इसे हम ऐसे ही छोड़ेंगे चलिए इस तरह से ये दूसरी सलाई हम complete कर लेते हैं ये देखिए पहली दो सलाई हमारी complete हो गई है और अब हम तीसरी सलाई में आ गए हैं तीसरी सलाई में हम white color से बुनाई करेंगे और पहले फंदे को उल्टा बुनेंगे दो सलाई हमने red color का यूज किया तीसरी में हम white color का यूज करेंगे जो कि हमारा बेस कलर है ये देखे पहला फंदा उल्टा बुनने के पाद था कहा हम पीछे ले जाएंगे राइट साइड में और अगले फंदे को हम बुनेंगे सीधा फिर से धागा आगे लाएंगे इस सलाई में हमें बेसिकली एक फंदा सीधा और एक उल्टा बुनना है ये देखे तीसरा फंदा हमने उल्टा बुना और चौथा फंदा हम सीधा बुनेंगे यहाँ पर ध्यान दीजी ये जो सीधा फंदा बुन रहे हैं ये वो फंदा है जो हमने बिना बुने छोड़ा था चार फंदे हो गए, पांचवा फंदा फिर से हम उल्टा बुनेंगे, फिर अगला फंदा सीधा, और फिर उससे अगला फंदा उल्टा, उल्टा बुनने के बाद देखी जब हमारा सीधे फंदे का नमबर आया, फिर से हमारा वही फंदा आ गया है, जो हम बिना बुने छोड रहे थे अब इसी तरह से हम पूरी सलाई को कम्प्लीट करेंगे यह एक उल्टा दूसरा सीधा और तीसरा फंदा फिर से उल्टा और जब हम सीधे फंदे पर आए तो यह हमारा बिना बुना फंदा आ गया चलिए इस सलाई को हम ऐसे ही करके कम्प्लीट कर लेते हैं यह देखिए तीसरी सलाई हमारे कम्प्लीट होने के बाद अब हम चौती सलाई में हैं रॉंग साइड में और यहाँ पर हम सारे फंदो को उल्टा बुन देंगे जितने भी फंदे आपने अपने वूलन प्रजेक्ट के अख़ब से लिए हैं सारे फंदो को चौती सलाई में हम उल्टा बुनके किसे कम्प्लीट कर लेंगे चौती सलाई पूरी होने के साथ ही यह डिजाइन हमारा आदा कम्प्लीट हो जाएगा आठ सलाईों को यह डिजाइन है उसके बाद चार सलाईयां हम इसमें ग्रीन कलर से डालेंगे ही हमारी चार सलाईयां कॉम्प्लीट ओचूकी है और पहली चार सलाईयों में हमने रैड़inger Argentina की ए अब अगली चार सलाईयों के दिखरेंग एक तेरी वह हम scream को ऐसम के लिए पर parenting इस फंदे को उतारने के बाद अगले तीन फंदों को हम सीधा बुनेंगे ग्रीन टर के साथ ग्रीन से बुना हमने फिर से एक फंदा बिना बुने उतारेंगे और फिर से तीन फंदों को बुनेंगे अब हमारा पूरी सलाई में यही प्रोसेजर चलेगा, तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे और एक फंदा भिना बुने उतारेंगे यह हमारे डिजाइन की पाँचवी सलाई है और पाँचवी सलाई कम्प्लीट करके अब हम छटी सलाई में आ जाएंगे पाँचवी सलाई कम्प्लीट होने के पाद हम छटी सलाई में हैं रॉंग साइड में और यहाँ पर हम ग्रीन फंदो को उल्टा बुनेंगे जितने भी green fund हैं उन्हें पहला fund हमने उल्टाबुना दूसरा fund हमारा white है इसे हम भीना भुणे ही उतारेंगे अगले three fund as greenoster से हम उल्टे बुनेंगे जो भी हमारे greenflower के fund विशनदे हैं उन सब को हम उल्टाबुनेंगे और white fund को भीना भुनें चोर दे जाएंगे इस तरह एसे यह चोटी सलाई भी हमारी complete हो जाएगी इसे अमने फिर से छोड़ दिया है गिकी फिर से इस चलिए इस सलाई को हम complete कर लेते हैं यह देखे design कि हमारी 6 सलाई कम्प्लीट हो चुकी हैं और सातवी सलाई के लिए अब हम इसमें पाइट कलर का यूज़ करेंगे और पहले फंदे को हम बुनेंगे उल्टा ये सलाई बिल्कूल हमारी तीसरी सलाई के जैसी है देखे पहला फंदा उल्टा हमने बुना दूसरे फंदे के लिए हम दागे को पीछे ले जाएंगे और अगले फंदे को सीधा बुनेंगे पिर यो फिरो अगये को लाई बीर फंदा इहां भास हमें ध्यान ये रखना है कि यह जो हमारा वाइट फंदा है जो बिना बुना छोड़ा गया है यह हमारा सीधे फंदे से बुना जाए कभी भी इस पर हमारा उल्टा फंदा ना आए अगर उल्टा फंदा आएगा तो ये गलत हो जाएगा देखिए फिर से हमारा सीधा फंदा आगया वाइट फंदे पर चलिए इस सलाई को हम कम्प्लीट कर लेते हैं ये साथवी सलाई है हमारे डिजाइन की देखिए हम साथवी सलाई कम्प्लीट करके आठवी सलाई पर आ गए हैं ये हमारे डिजाइन की फाइनल सलाई है इसमें सारे फंदो को हमें उल्टा बुनना है फॉर्ट सलाई की तरह हैं सारे फंदो को उल्टा बुनके इस सलाई को हम कम्प्लीट कर लेते हैं ये देखिए आठ भी सलाई के कम्प्लीट होने के साथ ही ये डिजाइन हमारा कम्प्लीट हो गया है अब इस डिजाइन को आगे बढ़ाने के लिए इन आठ सलाईों को रिपीट करते जाएंगे आप ये डिजाइन आपको पसंद आएगा और आप इसे अपने वुलन प्रोजेक्ट में जरूर यूज करेंगे किसी भी प्रोजेक्ट में आप इस डिजाइन को यूज कर सकते हैं ये बहुत ही सुन्दर लगता है अगर आपको ये डिजाइन अच्छा लगता है